Welcome friends, Rbse class 11th के English का आज हमने आपके hornbill बुक के संजीवनी सीरीज में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन किया है। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमने लिया है आपके द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी से। क्वेश्चन है, what were the views of the grandmother about music, यानी कि दादी अम्मा के संगीत को लेकर क्या विचार थे। आंसर है, according to the grandmother music was not made for gentle folk. दादी अम्मा के अनुसार जो संगीत है वो आम व्यक्तियों के लिए, आम जनता के लिए नहीं बना है। इट हैड ल्यूड एसोसिएशन, ये इसका जो संबंध है वो अशिष्ट लोगों के साथ था। In her opinion it was the subject of harlots and beggars. उसके अनुसार ये वेश्याओं का और भिखारियों का काम था। दादी अम्मा के ये विचार थे संगीत को लेकर। क्वेश्चन नंबर 2, ये भी हमने द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी से लिया है। What was the turning point in the relationship between the writer and his grandmother, यानी लेखक और उसकी दादी अम्मा के बीच में जो संबंध थे उसका टर्निंग पॉइंट क्या रहा, क्या था। आंसर है, when the writer's parents were well settled in the city, जब लेखक के माता-पिता शहर में पूरी तरह से सेटल हो गए, they sent for the writer and the grandmother, उन्होंने दादी माँ और लेखक को भी बुला लिया वहां शहर में ही। Now his grandmother could not go to school with him and help him in his studies. अब उसकी दादी माँ उसके साथ स्कूल नहीं जा सकती थी और नहीं उसकी पढ़ाई में उसकी मदद कर सकती थी। It was the turning point in their friendship, और यही उनकी दोस्ती में सबसे ज़्यादा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। ये क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 3, द पोर्ट्रेट ऑफ लेडी से ही लिया है हमने। How did the grandmother celebrate the author's homecoming, जब लेखक घर आया उसकी पढ़ाई पूरी करके, तब दादी अम्मा ने किस प्रकार उसका उत्सव मनाया, कैसे सेलिब्रेट किया। इसका आंसर है, in the evening the grandmother collected the women of the neighbourhood and got an old drum. शाम के समय दादी अम्मा ने पड़ोस की महिलाओं को इकट्ठा किया और एक पुराना ड्रम लिया। शी थम्ड इट, वो इसे बजाने लगी। And sang the songs of the homecoming of the warriors, योद्धाओं के घर लौटने के उसने गीत गाए। इस प्रकार लेखक के घर लौटने के जो सेलिब्रेशन थी, दादी माँ ने इस प्रकार उसे सेलिब्रेट किया।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर हमने लिया है we are not afraid to die chapter से, और ये क्वेश्चन है what was the purpose of the author sea voyage, यानी कि लेखक के समुद्री यात्रा का उद्देश्य क्या था। आंसर है the purpose of the author sea voyage to duplicate the round the world voyage made 200 years earlier by Captain James Cook. जो लेखक था उसकी समुद्री यात्रा का उद्देश्य था 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक द्वारा जो संसार का जो चक्कर लगाया गया था उसको डुप्लीकेट करना यानी उसको रिपीट करना, ये उसका उद्देश्य था। क्वेश्चन नंबर फाइव है what preparations were made by the writer and his wife for sea voyage. समुद्री यात्रा के लिए लेखक और उसकी पत्नी ने क्या तैयारियां की थी। इसका आंसर आप यहां से लिखें, फॉर the past 16 years, पिछले 16 वर्षों तक the writer and his wife Mary spent all their leisure time honing their seafaring skills in British waters. यानी कि 16 साल तक जो लेखक और उसकी पत्नी मैरी ने अपना जो भी फुर्सत का समय था वो उनकी समुद्री यात्रा की जो स्किल्स थी, जो कौशल था, उन्हें वहां पर होनिंग यानी शार्पनिंग यानी कि उन्हें परफेक्ट करने में वहां ब्रिटिश के जो वाटर्स थे यानी ब्रिटिश के जो समुद्री जो भी जगह थी, पानी के जो भी वहां पर जलाशय थे, वहां पर उन्होंने तैयारी की और अपनी जो उनकी स्किल थी, कौशल था, उसे उसमें दक्षता हासिल की। Their boat Wave Walker, a 23 meter 30 ton wooden hulled beauty had been professionally built. उनकी जो बोट थी, जो नाव थी, उसका नाम वेव वॉकर था। 23 मीटर वो लंबी थी, 30 टन लकड़ी की बनी हुई ब्यूटी, वो बहुत सुंदर थी। हैड बीन प्रोफेशनली बिल्ट, बड़े प्रोफेशनल तरीके से उसे बनाया गया था। एंड टेस्टेड, और उसका टेस्ट किया गया था। इन द रफेस्ट वेदर, खराब से खराब मौसम में उसका परीक्षण किया गया था। ये तैयारियां उन्होंने अपनी समुद्री यात्रा के लिए की थी। इसका जो क्वेश्चन नंबर 6 है, what was the name of their boat and what was special about it. उनकी नौका का, नाव का नाम क्या था और इसमें विशेष क्या था। इसका आंसर हमने पांचवें आंसर में से निकाल लिया है। यहाँ से लेकर यहाँ तक देयर बोट से वेदर तक आप पूरा आंसर इसमें लिख दें। इसके लिए आपको अलग से याद करने की नीड नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सेवन भी हमने इसी चैप्टर से लिया है। How much distance did they cover in the first leg of their sea voyage? उनकी समुद्री यात्रा के प्रथम चरण में उन्होंने कितनी दूरी तय की थी? The first leg of their sea voyage of one lakh five thousand kilometre passed pleasantly. यानी समुद्री यात्रा थी उनकी, उसका प्रथम चरण जो एक लाख पांच हजार किलोमीटर का बड़ी प्रसन्नता से पार हो गया था। They sailed down the west coast of Africa to Cape Town. वे जो पश्चिमी तट था अफ्रीका का, वहां से लेकर केप टाउन तक वो पहुंच गए थे। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमने लिया है आपके the ailing planet the green movements role chapter से, और क्वेश्चन है when and where was the green movement started, यानी कि कब और कहां से ग्रीन मूवमेंट हरित आंदोलन की शुरुआत हुई। आंसर है in 1972 the world's first nation wide green party was founded in New Zealand. यानी कि न्यूजीलैंड से हुई 1972 में संसार की पहली नेशन वाइड ग्रीन पार्टी कहां पर स्टार्ट हुई? न्यूजीलैंड में। Since then the movement has not looked back. तब से आंदोलन ने पीछे पैर नहीं रखा है। ये क्वेश्चन नंबर एट और इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन भी हमने इसी चैप्टर से लिया है। What change the of the attitude has the green movement brought about. हमारी सोच में ग्रीन मूवमेंट ने क्या परिवर्तन लाया है? आंसर है the green movement has changed our attitude towards the earth. जो ग्रीन मूवमेंट है उसने हमारा जो एटीट्यूड है, जो हमारी सोच विचार है, उसे पृथ्वी के प्रति बदल दिया है। We have shifted from mechanistic view to a holistic and ecological view of the world. हम यांत्रिक दृष्टिकोण से जो हमारा था शिफ्ट होकर बदलकर अ होलिस्टिक एक समग्र एंड इकोलॉजिकल और पर्यावरण और जीवों के प्रति जो हमारा दृष्टिकोण है ऑफ the world संसार के, उसमें वैसा हमारा दृष्टिकोण हो गया है। अब हमारा दृष्टिकोण यांत्रिक नहीं रह गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन भी हमने इसी चैप्टर से लिया है। What do you know by sustainable development.
When was the concept popularised, यानी कि बनाए रखने वाला विकास, बने रहने वाला विकास से आप क्या समझते हैं और यह धारणा, अवधारणा कब से लोकप्रिय हुई? आंसर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी बनाए रखने वाला विकास is one that meets the needs of the present. बनाए रखने वाला विकास वो होता है जो आज की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है without compromising the ability of future generation to meet their needs. भविष्य में आने वाली पीढ़ियां हैं उन्हें उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करने की जो योग्यता है उनसे समझौता किए बगैर आज की आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाला ये जो सिद्धांत है, जो विकास है, वही सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, वही बनाए रखने वाला विकास है। क्वेश्चन नंबर 11, ये भी इसी चैप्टर से लिया है। Who is the most dangerous animal in the cage of the zoo at Lusaka Zambia? Lusaka Zambia में जो वहां का चिड़ियाघर है वहां पर सबसे खतरनाक जानवर कौन सा है? आंसर है there is no animal in the cage of the zoo. चिड़ियाघर में कोई जानवर नहीं है, but a mirror is placed there, बल्कि वहां एक दर्पण लगाया हुआ है, in which the visitor can see himself, जिसमें जो भी विजिटर जाता है वो स्वयं को देखता है। Is the most dangerous animal, सबसे खतरनाक व्यक्ति वही है, यानी कि इसका मैसेज ये है कि मानव सबसे खतरनाक व्यक्ति है। अगले पार्ट में और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.